आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसे भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें Wipro के बारे में और क्या पॉजिटिव व्यू बन के आ रहे हैं Wipro के। अभी हमने कुछ दिन पहले, करीब दो हफ्ता पहले Wipro का चार्ट एनालिसिस किया था और Fundamental Analysis करके इसको रिकमेंडेशन किया था। देखते हैं वहां से अब कहां पहुंच पाया है ये और इसका क्या आगे का भविष्य बन रहा है। ये सब विश्लेषण फंडामेंटल व्यू से और टेक्निकल व्यू से करेंगे इस शेयर के बारे में और आपको अपनी रिकमेंडेशन भी बताएंगे अगर आपने अभी तक शेयर नहीं खरीदा है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो प्लीज अपनी क्वेरी कमेंट बॉक्स में डालिएगा और बताइएगा कि आपने कितने के शेयर खरीदे हुए हैं, कितने रुपए पर और कितने समय का आपका होराइजन है, ताकि हम आपको कस्टमाइज एडवाइस कर सकें। अब बात करते हैं Wipro की मार्केट कैपिटलाइजेशन की। Wipro की मार्केट कैपिटलाइजेशन एक सौ साठ हजार करोड़ की है। जब हमने पिछली बार एनालिसिस किया था तब से और अब में इसमें करीब करीब बीस हजार करोड़ का फायदा हो गया है, इंक्रीमेंट हो गया है। तो काफी अच्छा वैल्यूएशन है दो हफ्ते में अगर इतना अच्छा वैल्यूएशन हो गया है। अगर आपके पास शेयर है तो बताइएगा आपने प्रॉफिट किया है कि नहीं किया है इसमें। इसका मार्केट लॉट एक का है और फेस वैल्यू दो रुपए की है। डिविडेंड की दृष्टि से इतना अच्छा शेयर नहीं है, डिविडेंड यील्ड लेस देन वन है, पर अगर आप फ्यूचर ग्रोथ के लिए देख रहे हैं, पैसा कमाने के लिए देख रहे हैं, तो बहुत ही अच्छा शेयर है, बहुत अच्छा आउटलुक है। हम सब विश्लेषण करेंगे इसका डिटेल में, आपको बताएंगे क्यों इतना पॉजिटिव आउटब्रेक है कोविड के बाद में भी, और फिर इसकी डिटेल एनालिसिस आपके साथ में शेयर करेंगे अपना व्यू टेक्निकल बेसिस पर कहां पर आप खरीद सकते हैं। अब अगर इसकी सेल्स की बात की जाए तो जो सेल्स फिगर है उसका सेल्स फिगर में पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में थोड़ी कमी आई है। देखिए 1550 था उनका, सॉरी 15,750 था उनका, और अभी 14,922 सेल्स फिगर हो गई है। वहीं पे जब उनकी सेल्स कम हो गई है, उनका जो टोटल एक्सपेंडिचर है वो ज्यादा कम हुआ है। यही बात आपको समझने की है और क्यों हुआ है हम आगे बताएंगे, इसके बारे में विश्लेषण करेंगे। वन थर्टीन थाउजेंड से लेकर ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास इनका टोटल एक्सपेंडिचर हो गया है। तो जहां पे सेल्स में करीब करीब आपकी सात सौ की कमी हुई है, वहीं पर एक्सपेंडिचर में नौ सौ, साढ़े नौ सौ की कमी हो गई है। तो अच्छा साइन है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी। अब देखिए उसी के चलते हुए प्रॉफिटेबिलिटी जहां पे टू पॉइंट थ्री थाउजेंड करोड़ थी, अब यहाँ पे टू पॉइंट फोर थाउजेंड करोड़ हो गए, एक हजार एक सौ करोड़ के करीब करीब की फायदा एक्स्ट्रा हो गया है ऑपरेशन के रेफरेंस में। तो जरा एक मिनट आपको समझा दे फंडामेंटल वैल्यू से ऑपरेशन क्यों बढ़ रहे हैं कोविड के चलते हुए। आपको शायद पता होगा कि अगर आपने किसी IT company में काम किया है या आपके कोई रिलेटिव IT company में काम करते हैं, तो बहुत सारे समय में एम्प्लॉय को सेकंड शिफ्ट में या नाइट शिफ्ट में काम करना पड़ता है ड्यू टू वेरियस रीजंस। या तो क्लाइंट की डिमांड होती है, या फिर प्रोजेक्ट की नीड होती है, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर के चैलेंजेस होते हैं जिसकी वजह से उनको शिफ्ट चलानी होती है ऑफिसेज में। अब इस वजह से क्या हो रहा है कि इनको एम्प्लॉयज को कार प्रोवाइड करनी पड़ती थी आने जाने के लिए, उनको खाना प्रोवाइड करना पड़ता था, उनको चाय प्रोवाइड करनी पड़ती थी और उनको एक्स्ट्रा सैलरी देनी पड़ती थी। तो ये सब एक्सपेंसेस अब खत्म हो गए क्योंकि वो घर से काम करा रहे हैं। और इसके चलते हुए अभी सब लोगों को पता है कि कोविड का काम चल रहा है, तो उनको कोई ऐसी सेकंड शिफ्ट की जरूरत नहीं है जिसमें प्रोजेक्ट की स्पेसिफिक नीड ना हो या क्लाइंट का टाइम जोन का दिक्कत ना हो। तो इस वजह से उनका ऑपरेशन एक्सपेंसेस करीब बीस प्रतिशत घट गया है ज्यादातर सभी IT companies का।
अब इसमें Wipro इतना पॉजिटिव क्यों है, अदर कंपनीज एचसीएल वगैरह इतना इतना पॉजिटिव क्यों नहीं हो पा रहे हैं? उसका एक डिफरेंस फैक्टर है, क्योंकि Wipro में जो बेंच के लोग हैं इस टाइम पे वो काफी कम है relatively compare to other companies. HCL हो गया और अदर कंपनीज हो गई, ये की फैक्टर होता है। हमारे कुछ सोर्सेज हैं जो आईटी में हमारे काम करते हैं, उनके थ्रू हमें पता लगा है कि Wipro में अभी के लिए बेंच पर जो बैठे हुए लोग हैं वो बहुत कम है, जो आई जिनका कोई बिलेबल नहीं होता है, जो, जो जिनके ऊपर क्लाइंट पे काम नहीं कर रहे हैं तो उनकी बिलिंग नहीं होती है, पर उनको सैलरी देनी पड़ती है, ऐसे लोग बहुत कम है। तो इस वजह से इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई है। वहीं दूसरी ओर एचसीएल में देखा जाए तो वो हाई नंबर पर है, जिसकी वजह से उनकी प्रॉफिटेबिलिटी इतनी ज्यादा बढ़ी नहीं है। प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है पर इतनी ज्यादा नहीं बढ़ी है। तो हमारा एक्सपेक्टेशन यह है इस क्वार्टर में भी, क्वार्टर टू में भी इनका प्रॉफिटेबिलिटी करीब करीब पांच या सात प्रतिशत बढ़ के आएगा, तो मार्जिन इंप्रूव होंगे, जिस वजह से इसका शेयर बहुत पॉजिटिव आउटलुक हो रहा है। हमने इसके अलावा अदर आईटी कंपनीज के भी वीडियो डाले हैं, आपको देखना है इन्फोसिस, टीसीएस, वो भी अच्छी कंपनी है, उनमें भी आप निवेश कर सकते हैं। अब यहाँ बात करते हैं Wipro के शेयर होल्डर पैटर्न की। Wipro की मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग, 75% के आसपास स्टडी प्रमोटर स्टेक है और कोई शेयर प्लेज नहीं है। जहां कंपनी के प्रमोटर इतने अच्छे जानते हैं अपनी कंपनी को कि वो शेयर छोड़ नहीं रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं नॉर्मल पब्लिक को कितना फायदा मिलेगा। एफआईआई की होल्डिंग महज आठ प्रतिशत है इसमें, ये जैसे ही बढ़ेगी बहुत तेजी से बढ़ना शुरू होगा शेयर। डीआई की होल्डिंग नौ प्रतिशत, दोनों की दोनों मिलाकर बहुत कम है, सिंगल डिजिट में है, और वहीं पे रिटेलर पब्लिक की तो सिर्फ छह प्रतिशत ही है, सबसे कम। तो अगर आप अभी तक इस शेयर को नहीं ले पाए हैं तो हमारी सलाह है, जहां हम टारगेट आगे बताएंगे आपको, वहां पे लीजिए इसको। और अगर आपके पास शेयर है ऑलरेडी तो आप हमें कमेंट लिस्ट में बताइए कितने पे आपने खरीदा है, हम आपको कस्टमाइज एडवाइस करेंगे कि आपको क्या कर सकते हैं आगे फ्यूचर के लिए। ये सबसे एडवांटेज इनका ये है कि घर पे बैठे हुए ही ये लोग रिमोटली क्लाइंट को, बिजनेस को कंटिन्यू करा रहे हैं। अगर कोई ऑन शोर पे है, जैसे यूएस में, यूरोप में, यूके में, तो उनको तो ऑलरेडी लैपटॉप प्रोवाइड किया हुआ था, पर अभी कोविड के चलते हुए इन्होंने सारे इंडियन एम्प्लॉयज को या तो लैपटॉप दिया है या ऑफिस का जो डेस्कटॉप था वो उनके घर पे पहुंचवाने की कोशिश की है, जिसकी वजह से सब लोग अपने घर से काम कर रहे हैं और उनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ गई है और क्लाइंट भी खुश हो रहा है क्योंकि क्लाइंट को काम चल रहा है और Wipro भी खुश है क्योंकि उसकी बिलेबिलिटी पे कोई इंपैक्ट नहीं आया कोविड की वजह से, जो कि बहुत अच्छी न्यूज है Wipro के। कुछ ही सेक्टर हैं जो अच्छे चल रहे हैं कोविड में, एक तो आईटी सेक्टर है, एक फार्मा सेक्टर है, ये दो सेक्टर बहुत अच्छी तरह से चल रहे हैं। बैंकिंग, एनबीएफसी थोड़ा मध्यम चल रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि एनपीए बढ़ेंगे आगे, इसके चलते हुए। दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगेगी कहीं पे भी तो आप एक बार अपना लाइक बटन जरूर दबाइएगा, बहुत अच्छा लगता है जब आपका लाइक आता है हमारे चैनल पर। अब हम आगे बात करते हैं इसके फर्दर व्यू के लिए। टेक्निकल एनालिसिस पर हम चल के देखेंगे क्या व्यू बन रहा है। Please consult a financial adviser before investing and trading. अब अगर टेक्निकल व्यू देखा जाए तो टेक्निकल व्यू चलने से पहले जरा इनकी एक बार वेबसाइट देख ली जाए। वेबसाइट पे आपको पता लगेगा कि किस तरह का ये काम करते हैं। तो अब देखिए इनके रेफरेंस में अगर इन्होंने देखा जाए तो इन्होंने अभी एक्वायर एक्विजिशन भी किया है। इन्होंने talent sales force, largest sales force partner जो है फोर सी को एक्वायर किया है। तो इससे इनकी एडवांटेज क्या होगा? सेल्स फोर्स अगर आपको बता दें, एक कंपनी है जो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट करती है और जितने भी सारे फ्रंट एंड ऑफिस की रिपोर्ट बनती है वो सारी सेल्स फोर्स टीम से बनती है, सेल्स फोर्स रिपोर्ट से बनती है। तो यू एमईए रीजन, यूरोप रीजन की सबसे बड़ी कंपनी है ये फोर सी, इसको एक्वायर किया है, तो इनके सारे क्लाइंट इनके पास आएंगे और इनके जो फर्दर प्रोजेक्ट बनेंगे वो इनके पास आएंगे। तो बहुत ही पॉजिटिव न्यूज है कंपनी के लिए, जिसके चलते हुए इनका फ्यूचर आउटलुक और अच्छा होगा, बड़ी डील्स और मिलेगी इनको, लार्ज डील जिसको बोलते हैं। अब इन्होंने जैसा हमने बताया कि सब लोगों को लैपटॉप या घर से डेस्कटॉप कराने की प्रैक्टिस करा दी है, जिसकी चलते हुए क्लाइंट भी खुश है और एम्प्लॉय भी खुश है, उनको ट्रैवल नहीं करना पड़ा, अपने घर से उनका काम चल रहा है, उनकी सैलरी भी आ रही है और Wipro को प्रॉफिट भी मिल रहा है। और मैनेजमेंट इनकी बहुत फ्रीक्वेंटली, हमने हमारे कुछ सूत्रों ने बताया है कि ऑलमोस्ट हर महीने अपने एम्प्लॉय के साथ कांटेक्ट करती है, वर्चुअल वीसी रूम से टाउन हॉल किए जाते हैं जिसमें वर्चुअल टाउन हॉल रहते हैं, वर्चुअल पॉडकास्ट किए जाते हैं। तो बहुत अच्छा एंगेजमेंट है इनका अपने एम्प्लॉय के साथ, क्योंकि अब फिजिकली नहीं देख सकते हैं तो उनको इस तरह से करना होता है। सीनियर लेवल पर मंथली और जूनियर लेवल पर वीकली बेसिस पर टीम कनेक्ट होती है इस तरह से, और प्रोजेक्ट तो हमेशा डेली के डेली कनेक्ट होते ही हैं अपने वीडियो कॉन्फ्रेंस या फिर फोन लाइन के थ्रू। तो ये काफ़ी अच्छी स्ट्रेटजी है इनकी, इनकी डिजिटल स्ट्रेटजी बहुत हेल्प कर रही है इनको। इन्होंने काफ़ी डिजिटल स्किल पे बहुत इन्वेस्ट किया है, काफ़ी एक्सटर्नल टीम को हायर किया है डिजिटल स्किल के लिए, और वो उनको अब बहुत प्रॉफिट दे रही है, क्योंकि ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशन अब डिजिटल जाना चाहती हैं, तो नए प्रोजेक्ट उनको डिजिटल स्किल से बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। इसके अलावा अगर अब हम बात की जाए आगे, इनकी टैलेंट जो मिक्स मिक्स होता है वो काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि मैनुअल टेस्टिंग भी होती है, डिजिटल टेस्टिंग भी होती है, तो सब में इनको एडवांटेज हासिल है अभी के रेफरेंस में, और लॉन्ग टर्म के लिए रेजोल्यूशन कराने के लिए हेल्प करा रही हैं। तो ये सब अच्छी खबर है इनको। कोविड में भी इन्होंने अपने क्लाइंट को नहीं छोड़ा है, क्लाइंट की हेल्प कर रहे हैं, जैसी उनको जरूरत है उसके बेसिस पर उनको सलाह दी जा रही है, उनके प्रोजेक्ट दिए जा रहे हैं, कंसल्टेंसी कराई जा रही है, उनका सॉफ्टवेयर डेवलप किया जा रहा है। तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हमें उनकी तारीफ करनी पड़ेगी इस, इस मैनेजमेंट के लिए। अब अगर इनका लॉन्ग चार्ट का लॉन्ग टर्म का चार्ट देखा जाए तो एक फॉलिंग चैनल में फंसा हुआ था, उसके बाद में कोविड ने और उस चैनल को नीचे तोड़ दिया और उसके बाद में फिर ये इसने अप मूव जाना शुरू किया। जब हमने इसको रिकमेंडेशन किया था तो करीब ढाई सौ रुपए के आसपास था और ढाई सौ रुपए से अब देखिए दो सौ अस्सी के आसपास ये चला गया है पंद्रह दिनों में, महज पंद्रह बीस दिनों में। आप देखिए तीन हफ्ते में इसने क्या छलांग लगाई है यहाँ से। हमने इस वीक में रिकमेंडेशन किया था इसको ढाई सौ रुपए के आसपास और देखिए यहाँ से दो सौ अस्सी के आसपास बंद हुआ है ये फ्राइडे को क्लोज होते हुए। बहुत शानदार रिकवरी है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए आपने हमारी सलाह से खरीदा कि नहीं किया। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर इसका जो, जब ये इसने रिकवरी कर रहा था तो सबसे पहला रेजिस्टेंस हो सकता था वो दो सौ चौदह का था। तो देखिए कितनी शानदार तरीके से इसने रिकवरी की है, एक लंबी बार बनाई यहाँ पर और उसके बाद में ये, ये बार कितनी लंबी बनी है और उसके बाद में फिर कंसोलिडेशन किया थोड़ी देर के लिए, फिर अगले रेजिस्टेंस को देखिए क्या शानदार तरीके से बड़ी कैंडल से क्रॉस किया है। ये देखिए यहाँ पर ये बड़ी कैंडल एक ही बार में इसको क्रॉस कर दिया इसने। जैसे क्रॉस किया तो सीधे के सीधे उसी हफ्ते में इसने अगले रेजिस्टेंस को टच किया और उसको भी क्रॉस कर दिया। ये बहुत शानदार रिकवरी दिखा रहा है। अब हमारा उम्मीद यह है कि जो इसका अपर टारगेट था अब वो हंड्रेड परसेंट वाला, अब ये उसकी तरफ को अग्रिम है जो बहुत ही जल्द ये छू लेगा। इसका जो टारगेट अपर टर्म है यहाँ पर इस फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट के बेसिस पे two hundred ninety eight, two hundred, three hundred के आसपास इसको मान के चलिए, तो तीन सौ का टारगेट अभी ज्यादा दूर नहीं है, यहाँ पर बहुत आसानी से आपको मिल जाना चाहिए हमारे हिसाब से। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो हम आपका सबसे पहले स्वागत करते हैं। आप अगर कोई भी रिक्वेस्ट है आपकी तो आप हमें बताइए, हम वो सारी रिक्वेस्ट आपकी फुलफिल करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मोटिवेशनल वीडियो मिलते हैं और स्टॉक की लेटेस्ट बेस इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको, क्वार्टरली रिजल्ट पता कर बताए जाएंगे और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज भी बताई जाएंगी आपको। हमने करीब करीब ढाई सौ से ज्यादा स्टॉक का एनालिसिस किया अपने चैनल पर और हम आपकी रिक्वेस्ट के बेसिस पर और एनालिसिस करते रहेंगे। यहाँ पर आपको एजुकेशन वीडियो भी मिलते हैं। अब हम बात करते हैं शॉर्ट टर्म की। अगर एक, एक वन डे का चार्ट देखा जाए तो ये अपवर्ड चैनल में है और बहुत अच्छा पैटर्न दिखाया इसने। काफी टाइम नीचे के लेवल को टच किया, अब फिर ऊपर के लेवल को टच कर रहा है, फिर हो सकता है थोड़ा कंसोलिडेशन करे और फिर आगे बढ़िया, बढ़ने के लिए तैयार हो जाए। तो एक बहुत अच्छा पैटर्न माना जाता है जब स्टॉक एक वॉल्यूम के साथ बढ़ता है। यहाँ देखिए क्या शानदार वॉल्यूम के साथ बढ़ा है ये एरिया में, और फिर थोड़ा कंसोलिडेशन करेगा, थोड़ा कभी नीचे जाएगा कभी ऊपर जाएगा, लो वॉल्यूम के साथ फिर बढ़ना शुरू करेगा आगे जाके। तो ये बहुत ही अच्छा पैटर्न है स्टॉक के लिए, अच्छा रिकमेंडेशन था हमारा। आप प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपने हमारे रिकमेंडेशन के बेसिस पर खरीदा है, और नहीं भी खरीदा तो अभी भी खरीद सकते हैं, हम आपको लेवल्स बताएंगे। अभी अगर आप वो बोलिंजर बैंड के बेसिस पर भी देखें तो ये नैरो रेंज थी यहाँ पर जब हमने इसको रिकमेंडेशन करने का शुरू किया था, बैंड से एक्सपेंड हुआ था तो हमें लग गया था ये बहुत अच्छा शेयर निकलेगा, ब्रेकआउट होगा, और तब से वो उसके बोलिंजर बैंड के मीन पे भी नहीं आया है। तो अभी भी इसका मोमेंटम बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, बहुत बड़ा बोलिंजर बैंड बना हुआ है यहाँ पर, काफी अच्छा स्टॉक ट्रेड कर रहा है अपने टेक्निकल पैरामीटर पर अगर बात की जाए तो। वहीं अगर 15 मिनट का चार्ट देखा जाए तो 15 मिनट के चार्ट के बेसिस पर ये मार्केट का जैसा कल मार्केट का हाल था वैसा ही इसका था, थोड़ा न्यूट्रल रहा, थोड़ा नेगेटिव रहा, वही इसने किया दिन भर अपने हाई बनाया करीब करीब 290 का और उसके बाद में 280 के आसपास ये सेटल हो गया है। तो दिन जैसा मार्केट होता है उसके हिसाब से दिन भी IT stock का उसके हिसाब से भी काम करता है। वही हम आपको अगर नजर डालें एक बार, बैंक निफ्टी ने कैसा कारोबार किया, निफ्टी पूरा न्यूट्रल था, जोन में रहा, 20 पॉइंट कभी ऊपर जाता था और जाता फिर 30 पॉइंट नीचे के आसपास रेंज में रहा है, बंद होते होते 28 पॉइंट के नेगेटिव पर बंद हुआ है। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की ऑप्शन ट्रेडिंग की हेल्प करते हैं और फ्यूचर की भी ट्रेड हेल्प करते हैं। अगर आपको ये चाहिए, पहले हमने जून में फ्री सर्विस रखी थी यूट्यूब पर, अभी हमने पेड सर्विस कर दिया जुलाई महीने में। अगर आपको चाहिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपना इंटरेस्ट एक्सप्रेस कीजिएगा। और ये स्पेशली जो वर्किंग क्लास पीपल है उनके लिए बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। दिन में एक या दो टेक्निक बताते हैं, आपको स्टॉप लॉस बताते हैं, एंट्री लेवल बताते हैं, आप वहाँ पे ऑर्डर डाल के अपना स्टॉप लॉस और ट्रिगर ब्रैकेट ऑर्डर में डाल के खत्म कर सकते हैं। पाँच मिनट का काम रहेगा आपको जब आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और उसके बाद आपको आराम से प्रॉफिट रहेगा। जुलाई के महीने का हम अपना परफॉर्मेंस बताएं तो हम हर दिन ट्रेड नहीं करते, हर दिन ट्रेड का सिग्नल नहीं जनरेट होता है हमारी तरफ से भी, जिस दिन ट्रेड का सिग्नल जनरेट होता है उसी दिन करते हैं। तो हमने सिर्फ एक दिन हमें लॉस हुआ है, बाकी सारे के सारे दिन हमारा प्रॉफिट रहा है, जितनी भी हमने स्ट्रेटजीज बताई हैं। अगर आप इस सर्विस में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज अपना इंटरेस्ट एक्सप्रेस कीजिए। स्पेशली IT people काम करने वाले जिनको थोड़ा बहुत टाइम मिल सकता है दस पंद्रह मिनट का बीच में दिन, दिन के टाइम में, वो अपने ट्रेड इस तरह से प्लेस कर सकते हैं और इंट्राडे में आप डेली इनकम बनाने की कोशिश कर सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पे लेवल्स की बात की जाए तो आप क्या कर सकते हैं अगर आपने ये रैली मिस कर दिया, आपने अगर ये 255 250 के आसपास नहीं खरीदा तो क्या कर सकते हैं? हम आपको सलाह दे रहे हैं, हमेशा अगर आप लॉन्ग टर्म का स्टॉक इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको स्टैगर्ड मैनर में इन्वेस्ट करना है। जी हाँ, तो हमारी सलाह आपके लिए सबसे पहला रेंज जो आपको खरीदना है वो 275 से 270 के बीच की रेंज में खरीदिए। जी हाँ, सबसे पहला रेंज दो सौ पिछहत्तर करंट मार्केट प्राइस मत खरीदिए, दो सौ पिछहत्तर से दो सौ सत्तर की रेंज रखिए अपने पास में, और दूसरा जो रेंज रहेगा वो 250 के आसपास खरीदिएगा, 250 से 245 के आसपास यहाँ पर अगर आता है तो दूसरा रेंज आपका यहाँ होना चाहिए, और तीसरा जो आखिरी रेंज रहेगा वो 225 के आसपास रहेगा। यहाँ बहुत अच्छा डिमांड बनेगा हमारे हिसाब से, अगर किसी वजह से इस लेवल पे आता है तो अपनी तीसरी क्वांटिटी यहाँ पे खरीदिएगा। हो सकता है आपको ये लेवल ना मिले, कोई बात नहीं, आपके पास ऑलरेडी दो स्टॉक के लेवल बन चुके हैं, आपकी एवरेज क्वांटिटी कम हो जाएगी अगर आता है यहाँ पर, एवरेज प्राइस कम हो जाएगा, नहीं तो आपका स्टॉक अपवर्ड जर्नी में तैयार चलता रहेगा। अब अगर हम इसकी वहीं लेवल की बात किया जाए तो लेवल के लिए आपको थोड़ा लॉन्ग टर्म का व्यू दिखाते हैं ताकि आपको समझ में आए कि इसका अपवर्ड रेजिस्टेंस कहां कहां आप फेस कर सकते हैं। जैसे हमने फिबोनाची आर्च बताया, 300 का लेवल एक इसका अच्छा लेवल है जहां पर ये पहले थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। हम दिखाते हैं आपको, जैसे आप समझ, आप यहाँ पे सीखे भी तो आपको पता लगेगा। इसने पहले 300 का हाई बनाया था, यहाँ पे देखिए ये 300 का हाई बना है यहाँ पर करीब करीब 301 302 के आसपास। तो ये पहला रेजिस्टेंस इसका माना जाएगा यहाँ पर। जब ये इसको क्रॉस करेगा, हमारी उम्मीद है बहुत जल्दी एक महीने के अंदर इसको क्रॉस करेगा, तो इसका नेक्स्ट टारगेट हम एक साल से 18 महीने का जो हम टारगेट बता रहे हैं वो करीब करीब 450 का है। अगले क्वार्टर, क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्रू में इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहेगी। कोविड के चलते हुए क्वार्टर टू तो पूरा का पूरा घर से ही काम चलेगा सबका, तो एक्सपेंस कम रहेंगे, और क्वार्टर थ्री में भी लिमिटेड ऑपरेशंस शुरू होंगे इनके। तो ये बहुत अच्छा स्ट्रेटेजी है, बहुत अच्छा ऑप्शन है, आपको रखना है तो रखिए। आईटी में आपका इन्वेस्ट होना चाहिए, और Wipro is one of the dark horses of IT. अभी इतना लाइमलाइट में नहीं है, पीई रिलेटिवली उनके पीयर्स के कंपैरिजन में कम है। अगर आपको ध्यान पीछे जाके देख सकते हैं, पीई का जब हमने चार्ट बताया था, तो इसके हिसाब से भी it is one of the best bet to place in. TCS, Infosys ज़्यादातर सबके पास है, Wipro हम आपको डेफिनेटली रिकमेंड कर रहे हैं, आपके शेयर पोर्टफोलियो में होना चाहिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में डालिए और अपना टाइम फ्रेम जरूर बताइएगा जब आप क्वेश्चन पूछते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आशा करता हूं आप यहाँ पर सीख रहे हैं। अपना लाइक जरूर कीजिए और वीडियो को सब, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो।